नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है देव और स्वागत है आपका मेरे चैनल DEV Mtr में। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपसे बात करूंगा, अगर आपकी गाड़ी का जो Fuel meter है अगर वो काम नहीं कर रहा है तो उस कंडीशन में आपको क्या करना। तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि आप अपनी गाड़ी में फ्यूल को फुल करा लेते हो तो उस कंडीशन के बाद भी आपका जो मीटर है वो कभी एक पॉइंट दिखाएगा, कभी यहाँ तक दिखाएगा, हाफ भी दिखा देता है, कभी तिहाई दिखा देता है, कभी फुल दिखा देता है, या उसके बावजूद भी ब्लिंक करने लगता है, मतलब कि ख़त्म होने की कंडीशन पर दिखाता रहता है। तो इस सिचुएशन को आपको सही करने के लिए आपको मैं आप आज आपको तीन टॉपिक बताऊंगा। तो इस तरह से आप अपनी गाड़ी का जो Fuel meter है उसको सही करा सकते हो। तो दोस्तों Fuel meter ख़राब होने के तीन ही कारण होते हैं। एक तो मीटर में कोई गड़बड़ हो सकती है, या फिर गाड़ी की जो वायरिंग होती है जो कि मीटर से लेकर जो पीछे तक आपके फ्यूल टैंक में जाती है उसमें कुछ गड़बड़ हो सकती है। ती, तीसरा क्या है कि आपका जो फ्यूल टैंक होता है उसका जो मीटर का जो गेज होता है वो ख़राब हो जाता है। तो ये तीन कंडीशन है। सबसे पहले आप एक अच्छे से मिस्त्री के पास जाइए और उससे बोलिए कि भाई जो फ्यूल टैंक होता है उसके अंदर, ये मैं आपको हाथ में लेकर दिखा रहा हूँ, ये है फ्यूल टैंक की असेंबली के अंदर जो आ, मीटर की जो गेज होती है, फ्यूल गेज जिसको बोलते हैं हम, ये लगभग मार्केट से आपको छः सौ सात सौ रुपये की तकरीबन मिल जाएगी। डिपेंड करता है गाड़ी के मॉडल के हिसाब से। और तो दोस्तों ये अगर ख़राब हो जाती है तो इसी की वजह से जो है मीटर का जो रीडिंग है वो पेट्रोल की नहीं दिखाता है। तो सबसे बड़ा रीज़न यही होता है मोस्टली। अगर दोस्तों आप इसको फ्यूल गेज को अगर जो फ्यूल पंप की जो असेंबली होती है उसमें अगर आप डलवा देते हो, चेंज करवा देते हो, तो आपकी ये वाली जो प्रॉब्लम पूरी तरह से हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो ये कहाँ पे होती है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। पीछे वाली जो सीट होती है उसको आपको फोल्ड करना है, उसको निकालना है। सीट को निकालने के बाद थोड़ा सा आपको ऊपर उठाना है। ये सीट के नीचे होता है दोस्तों मेनली सभी गाड़ियों में। और ये है हमारा आ, मैं इस ढक्कन को खोल देता हूँ। ठीक है, तो ये हमारा फ्यूल पंप हो गई। फ्यूल पंप की पूरी असेंबली होती है, यही हमारा फ्यूल टैंक है यहाँ पे। ठीक है, तो ये जो ढक्कन होता है इसको आप अपने अपने आप नहीं खोलें। तो दोस्तों किसी अच्छे से मैकेनिक के पास जाएं, तकरीबन पाँच सौ रुपये इसको खोलने के लेगा और वो आपको इस फ्यूल गेज को चेंज कर देगा, जिससे आपकी प्रॉब्लम hundred and one percent solve हो जाएगी। मोस्टली यही प्रॉब्लम होती है। ठीक है, अगर इस प्रॉब्लम से भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो हो सकता है कि आपकी जो फ्यूल पंप की जो असेंबली है उसमें कुछ टूट गया हो। ठीक है, और दूसरा पॉइंट क्या आता है कि आप वायरिंग को भी चेक करा सकते हो। अगर वायरिंग में रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, जैसा कि ये वायरिंग यहाँ से जा रही है जो कि मीटर तक जाती है। और तीसरी प्रॉब्लम दोस्तों मीटर में हो सकती है। तो दोस्तों मीटर में हालांकि ये प्रॉब्लम नहीं आती है, लेकिन अगर कोई मिस्त्री आपको चूतिया बना रहा है या बेवकूफ़ बना रहा है कि भाई ये मीटर चेंज करा दो, ये मीटर ख़राब हो गया है, तो आपको ये चेंज करवाना पड़ेगा, इसमें आपका दस से पचास पाँच हज़ार का खर्चा आएगा। तो ऐसा आप बिल्कुल बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको इस चीज़ से भी संतुष्ट होना है तो आप मीटर को कंप्यूटर वाले से स्कैन करा सकते हो, इसकी अलग दुकान होती है।
तो दोस्तों मैंने इसका प्राइस आपको बता दिया, ये तो सेवरले वीट की है, लेकिन ये मोस्टली मैं सभी गाड़ियों के लिए बता रहा हूँ, ये लगभग छः सौ सात सौ रुपये की आती है अगर आप इसको अलग से लेना चाहते हो तो। तो दोस्तों अब ये मिलेगी कहाँ पर? अगर दोस्तों आप दिल्ली एनसीआर में रहते हो तो ये आपको आ, कश्मीरी गेट, मायापुरी और जामा मस्जिद की जो मार्केट है वहाँ भी मिल सकती है आपको। और दिल्ली एनसीआर या ऑल ओवर मेट्रो सिटी जो होती हैं ऑल इंडिया के अंदर, वहाँ पे सेवरले कंपनी के सर्विस सेंटर अभी भी खुले हुए हैं। अगर वहाँ भी नहीं मिलता है आपको तो आप महिंद्रा एंड महिंद्रा की जो वर्कशॉप होते हैं, जो महिंद्रा वाले अपनी गाड़ियों के वर्कशॉप में जो अपनी गाड़ियाँ सही कराते हैं, तो महिंद्रा वाला, महिंद्रा वाले जो होते हैं वो सेवरले कंपनी को भी सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं, तो आप वहाँ से भी इसको परचेज कर सकते हैं। और दोस्तों इसकी असेंबली की अगर मैं बात करूँ तो इसकी असेंबली तकरीबन अगर आप अमेज़न या किसी साइट से या वैसे लोगे तो तकरीबन पाँच से साढ़े पाँच हज़ार की आती है। अगर आप कश्मीरी गेट में जाओगे तो लगभग आपको सैंतालीस सौ अड़तालीस सौ रुपये की इसकी पूरी असेंबली मिल जाती है। अगर आपको टूट जाए तो उस कंडीशन में बता रहा हूँ। अगर आपको पुरानी असेंबली चाहिए तो आप मायापुरी या जामा मस्जिद की जो पुरानी मार्केट है वहाँ पर जा सकते हो, लेकिन अभी तो फ़िलहाल में लॉकडाउन चल रहा है तो अभी तो जाना पॉसिबल नहीं है। तो लेकिन फिर भी मैंने आपकी कंडीशन और हालात के बारे में मैं आपको बता दिया है, गाड़ी का जो वो जो भी है। तो दोस्तों ये मैंने ढक्कन को लगा दिया है और पीछे वाली सीट को लगा दिया है, तो ठीक है। तो यही होता है दोस्तों इसका मेन पॉइंट, जिसकी वजह से इसका जो Fuel meter जो है वर्क नहीं करता है, काम नहीं करता है। जैसा कि आप देख सकते हो इसमें खांचे होते हैं, ये ये जो ख़राब हो जाता है तो इसकी वजह से ये ऑलरेडी ख़राब है। लेकिन मेरी गाड़ी तो सही कंडीशन में, तो मेरी गाड़ी में यही प्रॉब्लम हुई थी, तो उसी के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं अपनी जो नॉलेज है आपको शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने एक दो मिस्त्री को और भी दिखाया था, वो बोल रहे थे कि भाई इसका मीटर चेंज करना पड़ेगा, पंद्रह हज़ार का खर्चा आएगा। फिर मैंने मीटर को स्कैन भी कराया था, स्कैन में भी नहीं निकला ये चीज़। फिर मैंने वायरिंग वाले से, इलेक्ट्रिकल वाले से वायरिंग चेक कराई थी, उसमें भी कोई डिफ़ॉल्ट नहीं निकला। लेकिन दोस्तों फाइनली जब मैंने इसका जो फ्यूल गेज जो है चेंज करा दिया, उसके बाद सारी की सारी प्रॉब्लम मेरी सॉल्व हो गई। तो दोस्तों ये एक मेरी छोटी सी वीडियो थी जो आपके लिए बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट होगी, आपकी नॉलेज के हिसाब से या आपकी गाड़ी की कंडीशन के हिसाब से, अगर आपको कोई ऐसी रिलेटेड आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना और मेरे DEV Mtr channel को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.